असलमालेकूम आपलोग कैसे हो उम्मीद करती हैं आपलोग अच्छे होगे आपलोग की दुआज से मैं भी यहां अच्छे हूँ रमजान का सोलवारोजा है आपलोग को सोलवारोजा की मुबारकबात हो और अल्ला से दुआ कर। अल्ला Total हम सब को रोजा रखने की तौफिक तो अभी अफ्तारी का टाइम हो गया है और मैं आज बनाने जा रही हूं मसालेदार लगड़ा तो चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूं वैसे तो मैं हमेशा बाहर से मंगाती हूं लेकिन आज मैं बनाने जा रही हूं तो मैं सोची चलिए आप लोगों के साथ में शेयर इसे मैंने कट करके रख ली हूँ ये भी मैं इसके साथ ही दालूँगी तो यहां पे जो वटाने में मैंने पानी रखी हूँ पानी की साथ वटाना और पानी मैंने दोनों कुकर में खाली कर दी हूँ और इसी में मैं आलू भी दाल दूँगी और आलू भी मैंने वाश करके हमें अपने हिसाब से नमक डालना है चैसे की बस आदा ही चमर दालना है जादा नहीं डालना है तो आप लोगो अगर ज़्यादा लगता है तो आदा ही चमर चाहते हुं और बस इसे में बन करके रख दूंगी और इसे करीब मैं चार या पवाँ सीटिया तक में से पका लूंगी वैसे चार सिती में हो जाएगा लेकिन मैं एश्ट्रा ले ले रही हूँ कभी मतर गले यह न गले इस वजे से तो चलिए फिर यहां पे मैं आप लोग को बता रही हूँ, कि यह देखे, मैं यहां पे भजिया वगेरा, और बटटे की भजिया, और मिल्ची मैंने पहले ही बना ली थी, क्योंकि इसकी आप लोग को मैंने वीडियो नहीं बता ही, क्योंकि आप लोग बलंगे बार बर एकी इसके मैंने इसे तलतेवे नहीं बताई आप लोग को आपको मैंने काफी बार बता चुकी थी तो बस यहां पे अभी जो तेयारी करना है और आप लोगे जो दो कांदे ले ले लिए हूं और यहां पर मैं हरी मिर्ची ले लेडी हूं तो यह हरी मिर्ची मेरी सूप गई है अब माशालिब ठीक है इती भी नहीं सूप है कि मैं ना दाल पाऊंग तो ऐसले में चार ले आप चाहिए अपनी मर्जी से जितना लेना चाहिए ले सकते हो तो यहां में कांद्या कटकर लेती हूँ और सूती हो दो कर Ihnen Apache को FRED और सब्सक्राः इस्थी में मिर्शें और यहां मेरे मुड्याम साइज के दो temporarily आए अगर बड़ा लोगे तो आप ही ले ले तो दो ले लेना बस इतने ही जितना मैं लेती हूं मैं वह आप लोग को बता रही अगर आप लोग कहां जादा पकता है तो आप अपनी इसाब से ले सकते हो और बस यहां पर में कांदे कट कर लेती हूं और साथी साथ में यहां मिर्ची भी कट करूंगी और आप लोग से मैं कहना चाहती हूं कि कल मैं वीडियो नहीं भेज़ पाई वैसे क्योंकि मैंने वीडियो पनाई थी मगर गलती से मेरे से ही डिलेट हो गया था तो मुझे बहुत अपसूस हो उस बात का कि मैंने वीडियो नहीं भेज़ पाई क्योंकि आप लोग भी इंतिजार करते होगे और हुआ नहीं चांद करते हैं और आप लोग मुझे कुछ भी बहात शाहिए करते हैं तो उससे भी जाधा मुझे अच्छा लगता है खीक का भी हो जाती गल्ची जैसे मेंसे हो गई इंश किये यह नहीं होगी मदद मुझे बहुत बुरा लगा था, क्योंकि मैं रोजा खोलने के टाइम भी आप लोग को याद कर रही थी, और बस मेरे बच्चों लोग से मैं वही बोरी थी, आज मुझे बहुत बुरा लग रहा था कि मैंने आज नहीं भेज पाई, और में से डिलेट हो गया, तो बच्चों लोग ने मैं ब देखवाज से आप मेरे वीडियो देखा करें, तो प्लीज पूरा देखे करें, अगर आप लोग को अच्छा लगी तब लाइक करना, तो और जो मेरे चैनल में नए आ रहे हैं, प्लीज मुझे सब्सक्राइब कर ले ना, और आप इंशालला मेरे वीडियो देखेंगे, आ और बस यहाँ पर आप लोगों में बता रही हूं, यहाँ पर 4 सीटी हो गई थी, माश пом內, यहाँ पर आलू अम ड़का दोना अच्छी तरह से गल गया है, तो मैं यहाँ पर इसको थूड़ा सा चमस से फोल लेती हूं csak को अगरा और इसे मैं थोड़ा सा चला के इसे मैनेज कर लेती हूँ और बस इसे जादा नहीं करना हमें हलका ही करना है ताके वो गाड़ापन तो वो हो ही जाएगा अगर बस थोड़ा ही से करना है जादा नहीं करना है तो आप देख सकते मैं हलके हलके हाथ से ही कर रही हूँ और जो इसमें अभी पानी है तो जब हम म गया है मगर अभी में मसाला वगेरा भी कुछ भी नहीं मैं आप लोग को बताती हूँ तो बस यहां पे अभी मैं सारी तैयारी खरके रख ली हूँ और यहां मैं कडाई रख के कैसा उन कर दूँंगी और यहां शुरुवात करती हूँ मैं अपने मसाले दार लगड़ा बनाने की वैसे आप लोग बुलेंगे की या मैंने अभी तक कि आप लोग को चाना नहीं बताई हूँ लगड़ा नहीं बताई हूँ तो जी हां मैं आप लोग को बता देती हूँ क्योंकि मैं नहीं खाती हूँ बाहर का अगर घर का बनाती हूँ तो ही म लड़के लोगे जैसे की शारूक और शाहिद वो लोग बहुत पसंद करती इस सब चीजे तो उनके लिए मैं थोड़ा सा मंगा लीती हूं भार से वरना मैं नहीं खाती हूं इसलिए मैं नहीं ज्यादा नहीं नहीं बनाती हूं तो आज मेरा मुर्मा चलो बना लेती हूं तो और सोचना पड़ता है हर बात को सोचना पड़ता है चोटे-चोटे में डल लगता है लेकिन माशालला भी अभी तक कि तो रमजान सब अच्छी तरह से जा रहे हैं माशालला कोई प्रॉब्लम नहीं है थोड़ा पतुनीज बिस हो जाता है मगा वह भी अल्ला का कहरा में सब कुछ ठीक होता है सब ठीक हो जाता है तो यहां आपको मैं बता रही मैंने तेल गरम हो गया था कांदे डाल दी हूँ और सबसे पहले मैंने जीरा हरी मिर्ची और अद्रक लेसन का पेज दाली थी एक चमश सिफ एक चमश और फिर उसमें मैं अथ में तो मेने कांदे कर दी ऑट नहें को मिरस्प्राइब करदिं विलए छोड़ दी पी तो इसमें थोड़ा शर्न हो ज़रूरा ना कि हमने अब्टाने गला रहे थे मटर आलू सउल तो उसमें भी हमने अबार झाले ले योडत दाले ति तो अशुच बेसल कि और यहां में अप्छी नीचा गरे बस यह हमें दालना है और यही हमारा मसाला है इसी से माशाळला इतना अच्छा बनता है नहीं लग रहा है कि मैं आपको क्या बता हूं आप लोग जरूर ट्राय करना आप लोग को जरूर परसन आएगा और मेरे घर में इस टाइम जो सामान था मैं उसी से बना ली वरना और भी हम इसे और भी चीजों से और अच्छा टेस्टी और लजदर बना सकते थे लेकिन मेरे पास इस टाइम लिंबू वगेरा नहीं था और आप लोग को बता दूं कि कोटमीर भी नहीं थी बताओ यह सब चीजों में तो यह सब काम आती मग इत्तिफाक की बाते अभी इस टाइम मेरे पास नहीं था जो था मैं उसी में बना ले रही हूं माशालला बहुत अच्छा लग बड़ा यम्मी लग रहा था आप तो वह तो रोजा कोले के बाद ही मैं आप लोग को बता सकती हूं कि मैं जादा नहीं बोलूंगी क्योंकि ठीक है माशालला बहुत अच्छा लग रहा था देखने में और बस यहां पे मैंने इसे पकने के लिए रख दी हो यहां मैं आप बहुत पसंद आता है बोलोग यह सब चीजी जादा पसंद करते हैं तो उनकी लिए तोरा बहुत मुचे करना पड़ता है बाकी का इंज्वय तो थोड़ा बहुत एंसंन करना ही जाहे है दो बशुवत बस बच्चे खाने पीने का फोट वोट शॉख रखते हैंम बाकी ऐस परवर्दिगार का इसी तरह हम लोगों को ये दिन नावाजे और इसी तरह हम लोग रोजा रखने में तविक अता करें मुझे भी और आप लोग को भी आमिन सुमामिन चलिए फिर आप लोग देखिए लगड़ा कितना अच्छा लग रहा किता यम्मी लग रहा है तो आप ज के लिए अल्ला हाफीज बाई फिल्म लेंगे